जय हिंद, नमस्कार। मैं N K SINGHANIA, आप सभी को हमारे सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को दिल से नमस्कार। दोस्तों, ये रीजनिंग का सेट नंबर 43 है और इस सेट में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ 27 जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए रीजनिंग के सारे प्रश्न। दोस्तों, इन सारे प्रश्नों को मैं आपको पढ़ाऊँगा शॉर्ट मेथड से, जिससे हर एक प्रश्न आपसे कम से कम टाइम में सॉल्व होगा। दोस्त, आप 90% प्रश्न को कम से कम टाइम में आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है ना। मेरा यही मकसद है। तो चलिए इस सेशन का आगाज़ करते हैं और आते हैं पहला प्रश्न पर। देखिए, इसके पहले आप लोग अभी तक हमारे चैनल को भाई सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को भाई लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। और इसका पीडीएफ फाइल आपको बिल्कुल फ्री मिल जाएगा टेलीग्राम पर, तो आप लोग वहां से ज्वाइन होकर डाउनलोड भी कर लीजिएगा। तो आते हैं पहला प्रश्न पर। देखिएगा, पहला प्रश्न ही पूछा गया है, ये तर्क वाला प्रश्न है। और देखिए दोस्तों, मैं आपसे मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी एग्जाम में या कहीं पर भी तर्क वाला प्रश्न दिखे, कथन एंड तर्क वाला प्रश्न, तो देखिए इसमें क्या करना होता है दोस्त, इसके लिए दो फंदा है मात्र। दो फंदा यदि आप समझ गए तो तर्क वाला प्रश्न दोस्त आपसे गलती नहीं होगा, ये मैं बोल रहा हूँ। अब देखिए भाई, फंदा क्या होता है दोस्त। फंदा यह होता है ना कि तर्क को सही होने के लिए ये दो फंदे पर सही रूप से बैठना चाहिए। अब देखिए भाई, पहला फंदा यह है कि तर्क प्रश्न या कथन के अकॉर्डिंग दिया जाना चाहिए, मतलब होना चाहिए, जो तर्क हो वह प्रश्न और कथन के अकॉर्डिंग दिया हो। और इसके अलावा अगला फंदा यह है कि जो तर्क होना चाहिए वह तर्क हमारे सोच पर सही रूप से बैठना चाहिए। यह दोनों फंदे पर तर्क फॉलो किया तो तर्क दोस्त यहाँ पे सही हो जाएगा, अन्यथा दोनों में से किसी पर भी तर्क फॉलो नहीं किया तो तर्क दोस्त वहाँ पे गलत हो जाएगा। तो चलिए चेक करते हैं यहाँ पर। देखिए, प्रश्न या कथन यहाँ पे दिया गया है कि क्या भारत में तंबाकू की बिक्री पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया जाना चाहिए। दोस्त यह बोला गया है कथन में। अब देखिए यहाँ पर इसके संबंध में दो तर्क यहाँ पे दिया गया है। पहले चेक करते हैं तर्क नंबर यहाँ पे 1। देखिए दोस्त यहाँ पे ध्यान से, इसमें कहा गया है कि नहीं, इससे हजारों श्रमिक बेरोजगार हो जाएंगे। अब देखिए दोस्त, यह जो तर्क है ना, कथन के अकॉर्डिंग दिया गया है। अब भाई कैसे हैं, अब देखना यहाँ पे ध्यान से दोस्त, यदि भारत में तंबाकू की बिक्री पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया जाता है तो उससे क्या होगा जितने भी श्रमिक तंबाकू के क्षेत्र में काम कर रहे हैं वह भाई बेरोजगार हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। तो यहाँ से स्पष्ट हुआ कि यह जो तर्क है प्रश्न के अकॉर्डिंग दिया गया है, मतलब पहला फंदा पर यह तर्क फॉलो हो गया। अब मैं चेक करता हूँ अगला फंदा, और अगला फंदा क्या था कि यह तर्क हमारे सोच पर सही रूप से बैठना चाहिए। अब देखिए दोस्त, हमारा सोच भाई यही ना कह रहा है कि यदि इंडिया में पूर्ण रूप से तंबाकू के बिक्री पर प्रतिबंध हो जाता है दोस्त, तो इससे क्या होगा, जितने भी लोग होंगे जो तंबाकू के क्षेत्र पर आश्रित हैं वह भाई उनका रोजगार समाप्त हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ से स्पष्ट यह हुआ कि यह जो तर्क है यह तर्क दोनों फंदा पर सही रूप से बैठ रहा है, अर्थात दोनों फंदा पर फॉलो कर रहा है, इसलिए यह तर्क दोस्त यहाँ पे सही हो जाएगा। अब देखिएगा अगला यहाँ पे तर्क दिया गया है नंबर टू, देखते हैं यह सही है कि गलत है। हाँ, तंबाकू का सेवन नाबालिग भी करते हैं जिनके स्वास्थ्य पर इसके गंभीर प्रभाव होते हैं। अब देखिए दोस्त यहाँ पर यह जो तर्क है ना, यह तर्क दोस्त देखिए यहाँ पे सही है। इसका मतलब ये हुआ कि यह जो तर्क है प्रश्न के अकॉर्डिंग दिया गया है। अब भाई कैसे, अब देखना यहाँ पे ध्यान से। देखिए दोस्त, दोस्त यहाँ पे देखिए साफ साफ कहा गया है कि तंबाकू पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि तंबाकू के सेवन का शिकार नाबालिग हो रहे हैं। दोस्त नाबालिग हो रहे हैं, इसलिए तंबाकू पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए। तो यहाँ से स्पष्ट ये भी हुआ दोस्त देखिए कि यह जो तर्क है यह प्रश्न के अकॉर्डिंग ही दिया गया है, मतलब इस तर्क का संबंध प्रश्न से है, इसलिए यह, यह जो तर्क हुआ पहला फंदा को फॉलो कर रहा है। अब देखिए मैं चेक करता हूँ अगला फंदा सोच वाला कि यह जो तर्क है हमारे सोच पर सही रूप से बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अब देखिए दोस्त यहाँ पर हम लोग भाई देखते हैं कि आजकल के दैनिक जीवन में बहुत सारे नाबालिग जो बच्चे हैं वह तंबाकू का सेवन कर रहे हैं दोस्त। तो इसका मतलब यह हुआ कि तंबाकू पर ना प्रतिबंध लगाना बहुत इम्पोर्टेंट है, नहीं तो नाबालिग जो पीढ़ी है वह इससे बच नहीं पाएंगे। तो देखिए इससे स्पष्ट क्या हुआ कि यह जो तर्क है यह हमारे सोच पर भी सही रूप से बैठ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यह तर्क दोनों फंदा को फॉलो कर रहा है, तो इसलिए ये भी तर्क दोस्त यहाँ पे सही हो गया। तो यहाँ पर सही कौन-कौन हुआ, फर्स्ट एंड सेकंड। अब देखते हैं, देखिए यहाँ पे ऑप्शन में दोस्त, देखिए ऑप्शन में यहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन नहीं होगा भाई, यहाँ पे होगा दोनों ही तर्क पुष्ट हैं। दोस्त जो मैं आपको फंदा मैं बताया हूँ ना, उस फंदे से ही आप तर्क वाला प्रश्न करेंगे। यदि आप इस प्रकार से करते हैं दोस्त, मैं गारंटी में लेता हूँ कि आपसे तर्क वाला प्रश्न गलती नहीं होगा। आते हैं अगला प्रश्न पर। देखिएगा अगला प्रश्न पूछा गया है, श्लोक का प्रश्न है। देखिए ध्यान से, कुछ नहीं करना होता है, बच्चा वाला प्रश्न है। हल्का सा प्रश्न को मैं सेट कर दूं। चलिए प्रश्न यहाँ पे सेट हो गया। अब देखिए यहाँ पर कथन दिया गया है दो और दो यहाँ पे निष्कर्ष हैं। पता करना है कि कौन सा निष्कर्ष सही है, कौन सा गलत है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान से भाई, पहली बात दोस्त ये दोनों स्टेटमेंट का बनाता हूँ वेन डायग्राम। देखिए पहला यहाँ पे स्टेटमेंट है कि सभी चिकित्सक खिलाड़ी हैं। चलो भाई सभी ये जो चिकित्सक हैं ये क्या हो गया, खिलाड़ी हो गया। कैसे खिलाड़ी हो गया, ओके। अब देखिए दोस्त यहाँ पे अगला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है अगला स्टेटमेंट में कि कुछ खिलाड़ी शिक्षक हैं। अब देखिए दोस्त यहाँ पे कहा गया कि कुछ खिलाड़ी शिक्षक हैं, इसका मतलब ये हुआ कि ये खिलाड़ी का कुछ भाग क्या है, यह भाई टीचर हो गया, ओके। अब देखिए दोस्त यह मेन फिगर यहाँ पे बन गया है। अब मुझे चेक करना है निष्कर्ष को। देखिएगा निष्कर्ष नंबर यहाँ पे वन दिया गया है कि कुछ खिलाड़ी चिकित्सक के साथ साथ शिक्षक भी हैं। अब देखिए दोस्त यहाँ पर तो ये भाई चिकित्सक हो गए और यह देखिए दोस्त यहाँ पर शिक्षक हो गए और यह देखिए दोस्त ये पूरा यहाँ पर ये खिलाड़ी हैं। देखिए दोस्त यहाँ पर ये चिकित्सक का देखिए टीचर से कोई संबंध नहीं है, यानी कि देखिए दोनों में नॉन का केस बनेगा बनेगा ना। तो देखिए दोस्त यहाँ से स्पष्ट हुआ कि कुछ जो खिलाड़ी हैं वह चिकित्सक को हैं, लेकिन दोस्त वह शिक्षक के नहीं है। इसलिए देखिए दोस्त यह जो निष्कर्ष है यह निष्कर्ष यहाँ पे गलत हो जाएगा। अब देखिएगा अगला यहाँ पे दिया गया है नंबर टू, सभी शिक्षक खिलाड़ी हैं। देखो भाई यहाँ पर दोस्त देखिए यहाँ पे साफ साफ पहले यहाँ पे कहा गया था कि सभी चिकित्सक जो हैं दोस्त वह क्या है, खिलाड़ी हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्त यहाँ पर ये चिकित्सक यहाँ पे हो गया और यहाँ पर देखिए दोस्त यह हो गया आपका ये खिलाड़ी हो गया। देखिए ये खिलाड़ी और ये चिकित्सक में दोस्त यहाँ पर ये सोम का केस बना है, सोम का केस यहाँ पे बना है ना। तो भाई देखो भाई यहाँ पे ऑल का केस कहाँ से बन जाएगा, इसलिए स्पष्ट हुआ यह जो निष्कर्ष है यह निष्कर्ष दोस्त यहाँ पे गलत दिया गया है, ओके। तो यहाँ से स्पष्ट क्या हुआ कि दोनों निष्कर्ष यहाँ पे गलत हैं। देखिएगा ऑप्शन में ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो जाएगा नॉन वाला, न तो निष्कर्ष वन और न ही निष्कर्ष टू अनुसरण करता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है वेन डायग्राम का, इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। हल्का सा प्रश्न को मैं जूम कर दूं। चलिए अब देखिए यहाँ पर ये ये वाराणसी है और ये भारत है, यह उत्तर प्रदेश है। देखिए दोस्त, इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें देखिए यह फिगर यहाँ पे जाएगा, ठीक है ना, ये स्पष्ट है, इजी है, इसमें कोई बच्चा भी इसका उत्तर यहाँ पे मार देगा। तो देखिए यहाँ से क्या हुआ कि यहाँ पे ए वाला फिगर यहाँ पे बन जाएगा। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा गया है मिसिंग नंबर का और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए दोस्त, यहाँ पर क्या करना है कि यह क्वेश्चंस वाले स्थान पर क्या आएगा यह हमें पता करना है। देखिए दोस्त, वीडियो को पहले आप पुश करिए और पता करिए कि इसका पैटर्न क्या है और किस पैटर्न के माध्यम से यह खाली वाले स्थान पर क्या संख्या यहाँ पर आने वाला है। अब देखिए दोस्त, इसमें कौन सा पैटर्न है मैं बता यहाँ पे देता हूँ। देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये बहुत ही अच्छा पैटर्न है, इसको आप ध्यान से करेंगे। देखिए इसमें क्या किया है दोस्त, यहाँ पर ये <clears throat> दोस्त ये दो में तीन से गुना किया तो ये छः हो गया और छः में चार से गुना किया ये चौबीस हो गया। अब मैं देखता हूँ कि यह पैटर्न इसमें यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये पाँच में छः से गुना तीस हुआ और तीस में सात से गुना दोस्त यहाँ पे दो सौ दस हो गया, ठीक है। तो यहाँ से स्पष्ट हुआ कि यह पैटर्न इसमें भी फॉलो हो रहा है और यही पैटर्न इसमें भी फॉलो हो रहा है। तो चलो भाई करते हैं इसमें फॉलो। देखिए दोस्त यहाँ पर ये आठ में नौ से गुना भाई नौ अट्ठे बहत्तर होता है, बहत्तर में दस से गुना सात सौ बीस हो गया। तो यहाँ से स्पष्ट क्या हुआ कि इस क्वेश्चंस वाले स्थान पर सात सौ बीस यहाँ पे फिलअप पे होने वाला है। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा गया है सीरीज का प्रश्न है, अल्फाबेट सीरीज का प्रश्न। देखिए यहाँ पर ये कुछ नहीं किया है, इजी है। देखिए यहाँ पर ये डी का ई किया है, ई का एफ किया है, तो यहाँ से फिक्स है कि भाई एफ का अगला लेटर क्या होगा, जी हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए ये पी का ओ किया है और ओ का एन किया है। दोस्त इसमें क्या कर रहा है कि एक लेटर माइनस कर रहा है। तो देखिए यहाँ से स्पष्ट हुआ कि एन में एक माइनस करेंगे तो यहाँ पे एम आ जाएगा बस। अब उसके बाद ए का बी किया है, बी का सी वन प्लस कर रहा है, तो यहाँ से स्पष्ट है कि यहाँ पर डी आएगा। उसके बाद वाई का एक्स दोस्त वन माइनस कर दिया, एक्स का डब्लू वन माइनस कर दिया, तो यहाँ से फिक्स है कि डब्लू में वन माइनस करने पर वी आ जाएगा। तो यहाँ से क्या आ गया, जी एम डी वी। दोस्त यह जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में नहीं है, टू में भी देखिएगा नहीं है, थ्री में भी नहीं है। देखिए दोस्त यह दिया गया है G M D V option number यहाँ पे फोर में। अगला प्रश्न।
दोस्त अगला प्रश्न बस वही प्रश्न है, ये भी प्रश्न पूछा गया है अल्फ़ाबेट सीरीज का। देखिएगा इसमें क्या किया है, ये डी का ई वन प्लस, ई का एफ वन प्लस, एफ का जी वन प्लस, तो यहाँ से फिक्स है कि जी में वन प्लस करेंगे तो दोस्त यहाँ पर एच आ जाएगा, क्लियर। अब इसके बाद पी में वन प्लस क्यू हो गया, क्यू में वन प्लस आर हो गया, आर में वन प्लस एस हो गया, तो एस में वन प्लस करेंगे तो भाई क्या आएगा, टी आ जाएगा। इसके बाद एक्स में वन प्लस वाई हो गया, वाई में वन प्लस जेड हो गया, जेड में वन प्लस दो सत्ताईस पर ए हो गया। अब देखिए ए में वन प्लस करेंगे तो अट्ठाईस पर बी हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ गया, एच टी बी। देखिए दोस्त यह ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में नहीं दिया गया है, यह दिया गया है H T B option number यहाँ पे दो में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है सीरीज का और बहुत ही इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। देखिएगा इसका यहाँ पे पैटर्न क्या है, पाँच का सात किया दो प्लस कर दिया, सात का दस यानी कि तीन प्लस कर दिया और दस का चौदह यानी कि चार प्लस कर दिया। दोस्त यहाँ से स्पष्ट है कि चौदह में हमें यहाँ पर पाँच प्लस करना होगा, तो चौदह पाँच उन्नीस हो जाएगा। यहाँ से स्पष्ट हो गया कि इस पैटर्न से प्रश्न वाले चिन्ह पर उन्नीस ही फिलअप पे होगा। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न ये रहा। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है मैथमेटिकल ऑपरेशन का। देखिए ध्यान से हल्का सा प्रश्न को मैं सेट कर दूं। देखिए दोस्त यहाँ पर यह है मैथमेटिकल ऑपरेशन है, इसका भाई ऑपरेशन करना है, तो चलिए इसका करते हैं ऑपरेशन। देखिएगा यहाँ पे चौबीस है और देखिए दोस्त यहाँ पे प्लस है, तो देखिए प्लस का अर्थ क्या है, देखिए ये बट्टा का सिंबल दिया गया है यानी कि भाग, ठीक है ना। तो देखिए दोस्त यहाँ पर ये भाग ही मैं यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे छः भागा है, तो देखिए दोस्त भाग का अर्थ यहाँ पर घटाव दिया गया है, तो यहाँ पे घटाव दो हो गया और फिर माइनस है तो माइनस का अर्थ गुना हो गया मेरे मुन्ना, और यहाँ पे नाइन हो गया, और फिर गुना है, गुना का अर्थ प्लस है तो प्लस करके यहाँ पे फोर हो गया। चलिए इसी का ऑपरेशन करना है। देखो भाई चौबीस में छः से भाग दिया तो कट्टा फट्टा यहाँ पे चार आ गया, आ गया ना। दो में नौ से गुना उन्ना हुआ तो यहाँ पे अठारह आ गया। दोस्त देखिए अठारह में से यहाँ पे चार, सॉरी अठारह में से दोस्त देखिए यहाँ पे चार गया तो ये भाई आ गया, यहाँ पे चौदह आ गया, माइनस में आएगा। तो देखिए चौदह में से दोस्त देखिए दोस्त यहाँ पे चार जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस से दस यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ से कंफर्म हो गया कि इसका उत्तर यहाँ पे क्या जाने वाला है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो। इजी प्रश्न था, बच्चा वाला प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिएगा अगला प्रश्न पूछा गया है, कोडिंग का प्रश्न है। देखिए दोस्त इसमें क्या किया है भाई, कुछ नहीं किया है, उल्टा पुल्टा बस कर दिया। देखिए यहाँ पर ये टीचर है दोस्त, टीचर को इस प्रकार से लिखा है तो आपको पता करना है कि स्टूडेंट को कि, को किस प्रकार से लिखा जाएगा। अब देखिए इसमें लॉजिक यहाँ पर क्या है दोस्त, ये कुछ नहीं किया है। देखिए यह टीचर को पलटी मार दिया है, ठीक है ना। अब देखिए दोस्त यहाँ पर ये एंडिंग पॉइंट से यहाँ पे लिख दिया है इसमें, तो बस हमको भी क्या करना है कि स्टूडेंट में एंडिंग पॉइंट से लिखना है। चलो भाई पलटी मार देते हैं। देखिए यहाँ पर ये टी आएगा, एन आएगा, ई आएगा, डी आएगा, यू आएगा, टी आएगा और यहाँ पे एस आएगा। दोस्त देखिए T N E D U T S यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में। बच्चा वाला प्रश्न है, ऐसे प्रश्न को बहुत बच्चे सॉल्व किए होंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न दोस्त पूछा गया है, क्लासिफिकेशन का प्रश्न है, बताना है कि कौन सा इसमें असंगत है। देखिए दोस्त यहाँ पर अगरतला है, इम्फाल है, कोहिमा है, सिलचर है। एक पॉइंट यहाँ पे स्पष्ट है कि अगरतला जो होता है यह त्रिपुरा का राजधानी है, इम्फाल जो है दोस्त यह मणिपुर का राजधानी है, जो कोहिमा है यह नागालैंड का राजधानी है, ओके। और देखिए दोस्त यहाँ पे जो सिलचर है यह असम के अंतर्गत पड़ता है। तो यहाँ से स्पष्ट यह हुआ कि देखिए दोस्त यहाँ पर ये सिलचर इसका विषम यहाँ पे हो जाएगा। इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। आते हैं अगला प्रश्न पर। दोस्त अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर है, पूछा गया है कोडिंग का प्रश्न है, ये भी हल्का सा अच्छा प्रश्न है। देखिए यहाँ पर ध्यान से, यदि इस शब्द के अक्षरों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में उनके क्रम अनुसार लिखा जाता है तो अक्षर के मध्य में कौन आएगा। देखिए दोस्त इसमें कुछ नहीं करना है, इस शब्द को ना बस अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के अनुसार आपको लिखना है, ठीक है ना, और पता करना है कि बीच में कौन सा लेटर आ रहा है। बस कुछ नहीं है, बच्चा वाला प्रश्न ये भी हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये इसको लिखते हैं अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में। अब देखिए भाई इसमें जो सबसे छोटा होगा वह पहले यहाँ पर आएगा, ठीक है ना। देखिए दोस्त यहाँ पर ए सबसे छोटा है तो ए पहले आ गया। देखिए उसके बाद यहाँ पर डी दो बार है तो देखिए दोस्त यहाँ पर डी हो गया, दो बार हो गया। उसके बाद ई है, ई हो गया। उसके बाद जी है, जी हो गया। उसके बाद देखिए दोस्त यहाँ पर एन है तो एन हो, सॉरी आई हो गया, ठीक है ना। अब देखिए दोस्त आई के बाद यहाँ पर तीन गो यहाँ पर एन है, ठीक है ना दोस्त, यहाँ पे तीन गो एन है तो यहाँ पे तीन गो एन हो गया, हो गया। उसके बाद दोस्त यहाँ पर आर है तो आर हो गया, ओके। उसके बाद एस हो गया, टी हो गया और यहाँ पे यू हो गया। तो यहाँ से देखिए इस शब्द को हम अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कर दिए हैं। अब चलिए हमको निकालना है बीच वाला शब्द। तो देखिए पहली बात इसको पहले मैं काउंट में कर लेता हूँ कि कितना यहाँ पे शब्द सॉरी लेटर यहाँ पे दिया गया है। दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह और देखिए यहाँ पर तेरह है। तो इसका मतलब यह हुआ कि छः छः को मैं यहाँ पे काट के हटा दूंगा तो बीच वाला हमारे यहाँ पे बच जाएगा। देखिए यहाँ पर ये दो, दो चार दो छः, ठीक है। अब देखिए इधर से दो दो चार दो छः, दोस्त बीच में क्या बच गया है, तो बीच में यहाँ पर एन बच गया है बस। तो इसका उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। एन दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न देखिए यहाँ से फिर से पूछा गया है वेन डायग्राम का, और ये भी इजी प्रश्न है, कुछ नहीं है, बच्चा वाला प्रश्न। देखिए यहाँ पर ये स्टेशनरी है और यहाँ पे पेन है, यहाँ पे पेंसिल है। देखो भाई इसमें कौन सा फिगर यहाँ पे जाएगा, तो डी यहाँ पर जाएगा। इजी प्रश्न है, देखिएगा डी यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है, देखिए दोस्त अगला प्रश्न पूछा गया है, कोडिंग का प्रश्न है। देखिए यहाँ पर इसमें लॉजिक क्या है, देखिए ये नमन है, इसको लिखा गया है बानवे, तो आपको बताना है कि कारपेट को उसी लॉजिक से क्या लिखा जाएगा। देखिए दोस्त इसमें क्या किया है ना, नमन के हर एक लेटर के अपोजिट जो लेटर है उसके स्थान को ऐड करके यह बानवे लिखा है, ठीक है ना। तो देखिए इसी लॉजिक का हम यूज करेंगे इसमें कारपेट में, ठीक है ना। अब देखिए भाई यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए दोस्त कारपेट के अपोजिट लेटर के स्थान को लिखेंगे। देखिए यहाँ पर ये सी है तो सी का उल्टा चौबीस होता है, चौबीस हो गया, ए का उल्टा छब्बीस हो गया, आर का उल्टा दोस्त आई होता है तो आई का स्थान नाइन हो गया, पी के उल्टा दोस्त, पी के उल्टा क्या होता है तो कप, हाँ देखिए दोस्त पी के उल्टा के होता है तो यहाँ पे ग्यारह हो गया। अब देखिए ई के उल्टा दोस्त भी होता है तो यहाँ पे बाईस हो गया, और टी के उल्टा जी होता है तो यहाँ पे सात हो गया। दोस्त सबको ऐड करने पर 99 आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से स्पष्ट यह हुआ कि इस पैटर्न के अनुसार कारपेट के बराबर क्या हो जाएगा, 99 हो जाएगा। यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है, वही प्रश्न है अल्फाबेट सीरीज का। देखिए ये भी बहुत इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। देखिए दोस्त यहाँ पर ये ए का एच किया है दोस्त, इसका मतलब ये होता है कि इसमें सात प्लस कर दिया, एच का ओ किया, इसमें सात प्लस कर दिया, ओ में देखिए दोस्त यहाँ पे मुझे सात प्लस करना होगा तो देखिए भाई यहाँ पर भी आएगा। अब देखिए दोस्त इसमें क्या किया है, देखिए यहाँ पर ए सी किया है तो ए सी का मतलब ये हुआ कि इसमें दो प्लस कर दिया। अब देखिए दोस्त यहाँ पर सी ई किया है, फिर यहाँ पे दो प्लस कर दिया। अब देखिए इसी प्रकार से एच जे दो प्लस जे एल दो प्लस ओ क्यू दो प्लस क्यू एस दो प्लस। तो यहाँ से स्पष्ट हो गया कि भी में दो प्लस करेंगे तो एक्स आएगा, एक्स में दो प्लस करेंगे तो देखो, देखो भाई यहाँ पे जेड आएगा। तो यहाँ से क्या हो गया कि भी एक्स जेड यहाँ पे उत्तर इसका होने वाला है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो। इजी प्रश्न था ना भाई। अगला प्रश्न देखिएगा अगला प्रश्न दोस्त पूछा गया, ये तो भाई एकदम बच्चा वाला प्रश्न है और यह पूछा गया है कोडिंग का। हल्का सा प्रश्न को मैं सेट कर दूं, ये रहा। देखिए दोस्त यहाँ पर इसको लिखा गया है इस प्रकार, तो आपको पता करना है कि मेंबर का मतलब को इसको किस प्रकार से लिखा जाएगा। देखिए दोस्त इसमें कुछ नहीं किया है, देखिए इसमें मेंबर है, ठीक है ना, तो देखिए बस मेंबर को यहाँ पर ज्यों करते हुए यहाँ पे उतार देना है, एकदम बबुआ वाला प्रश्न है ये, ठीक है ना। देखिए मेंबर दोस्त देखिए यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, बत्तीस होगा, उसके बाद चौंतीस होगा और देखिए दोस्त यहाँ पे इक्कीस हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो गया, बत्तीस चौंतीस इक्कीस, यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में। एकदम बच्चा वाला प्रश्न है, इस प्रश्न को बहुत बच्चे सॉल्व किए होंगे, 99%। अगला प्रश्न, अब देखिए दोस्त इस प्रश्न में क्या करना है। देखिए यह प्रश्न पूछा गया है ब्लड रिलेशन का प्रश्न है, हल्का सा अच्छा प्रश्न है, इसमें आपको फिगर बनाना पड़ेगा। राम जो है श्याम का भाई है, चलो भाई यहाँ पर हो गया राम दोस्त, ये राम हो गया और ये जो है श्याम का भाई है, चलो राम ये श्याम का भाई हो गया, ओके क्लियर हो गया यहाँ से। अब देखिए दोस्त अगला पॉइंट में यहाँ पे बोला गया है कि मोहन जो है राम के पिता हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो मोहन जो है ना दोस्त, ये यहाँ पे मोहन हो गया, यह राम के राम के यह पिता हो गए, ठीक है, ये मोहन। अब देखिए उसके बाद बोला गया है कि जो सोहन है राधिका का भाई है। दोस्त यहाँ पर अभी सोहन और राधिका के यहाँ पे चर्चा नहीं है, इसलिए मैं इसको यहाँ पे मैं स्किप करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ये अगला पॉइंट में कहा गया है कि राधिका जो है श्याम की पुत्री है। दोस्त देखिए श्याम की पुत्री कौन हो गई, राधिका हो गई, राधिका भाई हो गई ना। चलिए दोस्त ये पुत्री हो गई। अब देखिएगा इसके बाद यहाँ पर दोस्त मैं उस लाइन पे आता हूँ जिसको मैं स्किप किया था। सोहन जो है राधिका का भाई है। दोस्त राधिका का भाई कौन हो गया, सोहन हो गया, ठीक है, ये इसका भाई हो गया दोस्त, हो गया ना। अब देखिए यहाँ पर दोस्त हमें यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा गया है कि सोहन के चाचा या फूफा कौन है। दोस्त इसका मतलब ये हुआ कि अंकल कौन है, तो देखो भाई यहाँ से स्पष्ट है कि राम है। भाई कौन है, राम है। राम भाई क्यों है, क्योंकि जो राम है वह श्याम का भाई है, इसलिए क्या हो गया, अंकल हो गया, हो गया ना। तो देखिए दोस्त यहाँ पर दिया गया है राम, ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री में। अगला प्रश्न इजी प्रश्न था <coughs> दोस्त माफ करिएगा। देखिए दोस्त अगला प्रश्न पूछा गया है क्लासिफिकेशन का, और देखिए इसमें पता करना है कि कौन सा इसमें असंगत है, मतलब कौन सा विषम है। देखिए दोस्त इसमें लॉजिक क्या है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, हल्का सा आपको इसमें लॉजिक यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा। देखो बहुत बच्चे होंगे जो इस प्रश्न को स्किप किए होंगे, क्योंकि देखो भाई एग्जाम हॉल में ना जल्दबाजी में ऐसे प्रश्न का लॉजिक नहीं मिल पाता। भले आप रूम पर बैठे हैं, आप शांति माहौल में हैं, तो आप ऐसे प्रश्न को आप चुटकी बजा के कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम हॉल में दोस्त ऐसे प्रश्न का लॉजिक बहुत कम ही बच्चे से मिल पाता है। देखिएगा यहाँ पे ध्यान से इसमें क्या किया है। देखिए दोस्त ऑप्शन नंबर देखिए वन में ना पहला संख्या इवेन है और दूसरा संख्या ऑड है। दोस्त ऑप्शन नंबर यहाँ पे मैं आता हूँ थ्री में, देखिए मैं डायरेक्ट आ रहा हूँ। देखिए पहला संख्या और सॉरी इवेन है और देखिए दोस्त ये अगला संख्या यहाँ पर ये ऑड है। ऑप्शन नंबर देखिए दोस्त यहाँ पे फोर में पहला संख्या इवेन है और अगला संख्या यहाँ पर दोस्त यहाँ पर ऑड है। तो देखिए यहाँ से अब मैं चेक करता हूँ ऑप्शन नंबर यहाँ पे टू में। दोस्त देखिए इसमें पहला संख्या ऑड हो गया और दूसरा संख्या दोस्त यहाँ पर इवेन हो गया। अब देखिए यहाँ से स्पष्ट हो गया कि जो लॉजिक है पहला संख्या इवेन का अगला संख्या ऑड का, दोस्त ऑप्शन नंबर वन में, ऑप्शन नंबर थ्री में, ऑप्शन नंबर फोर में सेम है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नंबर दोस्त यहाँ पे टू में पहला संख्या ऑड हो गया है और अगला संख्या दोस्त यहाँ पर इवेन हो गया है, तो इसलिए इसका लॉजिक दोस्त यहाँ पर अलग है और यही यहाँ पर विषम हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे कंफर्म क्या हुआ कि इसका उत्तर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे टू। अगला प्रश्न देखिए दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है एलॉजी का और ये भी बच्चा वाला प्रश्न है। देखिए कुछ नहीं करना है इसमें, पाँच को लिखा है अट्ठाईस, दोस्त पाँच का स्क्वायर किया पच्चीस हो गया, पच्चीस में तीन प्लस कर दिया ये अट्ठाईस हो गया। बस इसी प्रकार से मुझे करना है। सात का स्क्वायर करेंगे उनचास होगा, उनचास में तीन प्लस कर देंगे बावन हो जाएगा। बावन कहाँ पे फिलअप होगा, वाट वाले स्थान पे। क्लियर। तो यहाँ से इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे टू। इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है कथन एंड निष्कर्ष का, ठीक है ना। अब देखिए दोस्त इसमें क्या यहाँ पर करना है, जब भी जीवन में निष्कर्ष एंड कथन का प्रश्न पूछे <coughs> तो दोस्त आपको बस एक ही कंसेप्ट यहाँ पे यूज करना होता है कि यदि निष्कर्ष कथन के अकॉर्डिंग दिया गया है तो देखिए दोस्त निष्कर्ष सही होता है, और यदि निष्कर्ष कथन के अकॉर्डिंग नहीं दिया है तो दोस्त निष्कर्ष गलत हो जाता है। बस यही सेंस यूज करना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। अब देखिए भाई यहाँ पर हल्का सा प्रश्न को मैं सेट कर दूं ताकि प्रश्न साफ साफ दिख पाए।
चलिए दोस्त प्रश्न यहाँ पे सेट हो गया, चलिएगा। अब देखिए यहाँ पर ये कथन में दिया गया है कि कोई भी राष्ट्र आजकल पूर्णतः आत्मनिर्भर नहीं है। दोस्त इसका मतलब यह है कि कोई भी राष्ट्र आजकल पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं है। दोस्त यह पूछा गया है कथन में, ठीक है ना। अब चलिए भाई आते हैं निष्कर्ष में। दोस्त निष्कर्ष नंबर यहाँ पे वन दिया गया है कि देश के नागरिक आलसी हो गए हैं। अच्छा बताना, बुर्बक भी देखिए दोस्त यहाँ पे बता देगा कि इस वाले निष्कर्ष का कथन में कहीं पर भी चर्चा नहीं है कि देश के नागरिक आलसी हो गए हैं, इसलिए भाई कंफर्म क्या हुआ कि यह निष्कर्ष भाई गलत यहाँ पे हो गया। कुछ नहीं करना है, बस यही तो भाई करना होता है। अब देखिएगा अगला यहाँ पे निष्कर्ष दिया गया है कि किसी भी राष्ट्र के लिए आवश्यक सभी वस्तुओं को उगाना और उनका उत्पादन करना असंभव है। दोस्त यहाँ पर साफ साफ कहा गया है निष्कर्ष में कि किसी भी राष्ट्र के लिए आवश्यक वस्तु को उगाना और उनका उत्पादन करना असंभव है, इसलिए कोई भी राष्ट्र आजकल पूर्णतः आत्मनिर्भर नहीं है। दोस्त इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो निष्कर्ष है प्रश्न के अकॉर्डिंग है, कथन के अकॉर्डिंग है, दोस्त कथन में निहित है, इसलिए यह क्या हो गया, सही हो गया। तो यहाँ पे भाई सही कौन हुआ, निष्कर्ष नंबर यहाँ पे टू। <coughs> दोस्त देखिए यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन में निष्कर्ष नंबर टू निहित है। अगला प्रश्न देखिए दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है, मिसिंग नंबर का प्रश्न है और हल्का सा अच्छा प्रश्न है, इसको आप ध्यान से करेंगे तो भाई वीडियो को पहले पुश करो और पता करो कि इसका लॉजिक क्या है और ये व्हाट के स्थान पर क्या फिलअप होगा, जल्दी से। चलिए दोस्त मैं आपको मैं बता देता हूँ कि इसका पैटर्न यहाँ पर क्या है। देखिए इसमें कुछ नहीं किया है, इसको मैं इस प्रकार से मैं देखूंगा, ठीक है ना, इस प्रकार से पहले मैं स्पष्ट कर दूं। देखिए दोस्त यहाँ पर क्या किया है, दो में तीन से गुना किया और फिर प्लस यहाँ पे दो कर दिया। देखिए दोस्त ये आठ हो गया, दो में तीन से गुना किया छः हुआ, छः दो आठ हो गया, ओके। अब देखिएगा अगला वाला में इसी प्रकार से नौ में तेरह से गुना किया दोस्त, यहाँ पर <coughs> नाइन प्लस किया तो यह हो गया एक सौ छब्बीस हो गया। देखिए यहाँ पर है, क्लियर है दोस्त। अब देखिएगा इसी प्रकार से कंफर्म हो गया कि इस वाले में भाई क्या करना होगा दोस्त, यहाँ पर देखिए दोस्त ये 16 है और देखिए यहाँ पर व्हाट है और देखिए दोस्त यहाँ पे हमें फिर यहाँ पर ये 16 प्लस करना होगा और यहाँ पर एक सौ बानवे लाना है। तो देखिए दोस्त यहाँ पे स्पष्ट है कि इस 16 में दोस्त हमें 11 से गुना करना होगा। ओके, देखिए दोस्त 16 में 11 से गुना करेंगे और इसमें 16 जब यहाँ पे प्लस करेंगे तो यह एक सौ बानवे आ जाएगा। तो यहाँ से स्पष्ट क्या हुआ कि व्हाट वाले स्थान पर 11 फिलअप पे होगा। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे 4 में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है, ये भी इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है, लेकिन बहुत बच्चे ऐसे प्रश्न को गलती कर देते हैं। भाई आपको गलती नहीं करना है। देखिए ऐसा प्रश्न में जैसा जैसा कहा गया है वैसा वैसा दोस्त आपको फिगर बनाना है। देखिए पहला पॉइंट में कहा गया है कि यदि एक्स वाई की बहन है, चलो भाई मान लिया ये जो एक्स है दोस्त ना यह वाई की बहन है, ये फीमेल हो गया। ओके, एक्स का लिंग अभी फिक्स नहीं है। चलिए अब देखिए दोस्त यहाँ पे अगला पॉइंट कहा गया है कि जेड जो है ना वाई की माँ है। दोस्त वाई की माँ कौन हो गई? जेड। चलिए भाई ये माँ हो गई। ए जेड का पिता है। दोस्त जेड का पिता कौन हो गया? ए हो गया। ए जेड का दोस्त पिता हो गया। ओके, अब देखिएगा अगला पॉइंट में यहाँ पे कहा गया है बी ए की माँ है। दोस्त जो बी जो है ना, जो बी जो है वह ए का क्या है? माँ है। अब देखिए दोस्त यहाँ पर ए के माँ कौन हो गया? यहाँ पर दोस्त यहाँ पर ये बी हो गया। ओके, अब देखिए दोस्त इसके बाद यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा गया है तो एक्स का ए से क्या संबंध है। अब देखो भाई यहाँ पर एक्स है दोस्त और देखिए यहाँ पर ये जेड है और देखिए दोस्त यहाँ पर ए है। तो यह जो एक्स है दोस्त एक मिनट रुकिए, यह जो ए है यह एक्स को क्या कहेगा, हमें यह निकालना है। भाई कंफर्म है यहाँ पर एक्स कौन है, ए के पुत्री की पुत्री है भाई, है ना। तो यहाँ से स्पष्ट हो गया कि दोस्त इसका उत्तर यहाँ पे क्या जाने वाला है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे 4 यानी कि पुत्री की पुत्री। एकदम इजी। अगला प्रश्न दोस्त देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है, ये भी प्रश्न कोडिंग का प्रश्न है। देखिए यहाँ पर ये इसको लिख रहा है इस प्रकार से, तो आपको पता करना है कि मैंगो को किस प्रकार से लिखा जाएगा। दोस्त इसमें लॉजिक कुछ नहीं है, ऑपोजिट यहाँ पे लेटर लिखा है। देखिए बी का उल्टा वाई हो गया है, आर का उल्टा आई हो गया है, ई का उल्टा भी हो गया है, ए का उल्टा जेड हो गया है, के का उल्टा पी हो गया, बस ऑपोजिट लेटर। अब देखिए दोस्त यहाँ पर मैंगो है तो एम का उल्टा एन होता है, ए का उल्टा बी होता है, एन का उल्टा एम होता है, जी का उल्टा टी होता है, ओ का उल्टा एल होता है। तो यहाँ से क्या आ गया, दोस्त हल्का सा लगता है गलती हो गया, नहीं हो, ओफो, हाँ हाँ देखिए दोस्त यहाँ पर ए का उल्टा जेड होगा, एन का उल्टा एम होगा और यहाँ पे जी का उल्टा टी होगा और ओ का उल्टा यहाँ पे एल हो गया। अब सही हुआ दोस्त, यहाँ पर आ गया N Z M T L. देखिएगा यह ऑप्शन वन में नहीं है, ऑप्शन टू में यहाँ पे नहीं है दोस्त, यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री में N Z M T L. Easy प्रश्न है। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, मिसिंग नंबर का प्रश्न है। अब देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो हल्का सा आपको वीडियो को पुश करना है और पता करिए कि इसका लॉजिक यहाँ पर क्या है और किस लॉजिक से व्हाट के स्थान पर 145 से लिख रहा है। देखिए दोस्त इसमें क्या किया है मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए कुछ नहीं किया है, ये भी इजी है लेकिन हल्का सा आपको इसमें सोचना पड़ेगा। देखिए दोस्त इसमें क्या किया है, चार का स्क्वायर किया है और इसमें दोस्त पाँच का स्क्वायर किया है, इसको ऐड कर दिया है। ऐड करने पे दोस्त यहाँ पे इकतालीस आएगा, क्लियर है। इसी प्रकार से इसमें छः का स्क्वायर किया है प्लस सात का स्क्वायर किया है, ऐड कर दिया है, ऐड करने पे पचासी आ जाएगा। तो यहाँ से स्पष्ट है कि इस वाले में आठ का स्क्वायर करेंगे और प्लस नाइन का दोस्त स्क्वायर करेंगे। और देखिए जब इसको ऐड करेंगे ना तो देखिए दोस्त क्या आएगा, एक सौ पैंतालीस आएगा। तो यहाँ से स्पष्ट हुआ कि व्हाट वाले स्थान पे क्या फिलअप होगा, एक सौ पैंतालीस। यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे दोस्त वन में। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न पूछा गया है, सिलौक का प्रश्न है और देखिए यहाँ पर दो कथन है और दो यहाँ पे निष्कर्ष हैं। चलिए चेक करते हैं दोस्त। पहला यहाँ पे कथन है कि कुछ कुर्सियाँ मेज हैं। चलो भाई यहाँ पर चेयर हो गया और कुछ जो चेयर क्या है मेज हो गया, ओके। अब देखिएगा अगला यहाँ पर दिया गया है कथन में कि सभी पुस्तकें मेज हैं। अब देखो भाई दोस्त सभी जो पुस्तकें हैं यह क्या है, मेज हैं। तो दोस्त देखिए यहाँ पर ये <coughs> दोनों कथन का इस प्रकार से ये मेन फिगर यहाँ पे बनने वाला है। अब मुझे चेक करना है कि कौन सा निष्कर्ष दोस्त यहाँ पे सही है। अब देखिएगा निष्कर्ष नंबर यहाँ पे वन दिया गया है कि कुछ पुस्तकें कुर्सियाँ हैं। अब देखिए दोस्त यहाँ पर पुस्तकें देखिए दोस्त यहाँ पर हैं और कुर्सियाँ यहाँ पर हैं। भाई दोनों में कुछ भी संबंध नहीं है, दूर दूर तक दोनों में दोस्त रिश्ता नहीं है, यानी कि दोनों में नॉन का केस बन रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या बोला है सॉम का, तो इसलिए भाई ये क्या हो गया, गलत हो गया, हो गया ना। अब देखिएगा अगला यहाँ पर क्या दिया गया है निष्कर्ष कि कुछ मेज कुर्सियां हैं। अब देखो भाई दोस्त, यहाँ पर ये कुर्सियाँ हो गया, यहाँ पर मेज हो गया। स्पष्ट है कि कुर्सी और मेज में सोम का केस बन रहा है, इसलिए यह निष्कर्ष दोस्त यहाँ पे सही हो गया। क्लियर? तो यहाँ पे सही कौन हुआ? निष्कर्ष नंबर टू। देखते हैं ऑप्शन में, देखिएगा ऑप्शन में यहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन तो नहीं होगा दोस्त, इसमें टू होगा, केवल निष्कर्ष टू पालन करता है। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया है, बच्चा वाला प्रश्न है, वेन डायग्राम का। पपीता है, फल है, आलू है, एकदम बबुआ वाला प्रश्न है। तो देखिए दोस्त इसमें क्या बनेगा, सी वाला फिगर बन जाएगा, ठीक है ना। आलू एकदम अकेला यहाँ पर देखिए बैठ गया है और इसके अंदर यहाँ पर ये पपीता है और देखिए ये बाहर से फल हो गया। तो क्लियर हो गया कि सी यहाँ पे बनेगा। देखिएगा सी दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर में। अगला प्रश्न दोस्त, अगला प्रश्न देखिए ये रहा, अंतिम प्रश्न है। देखिएगा दोस्त, यह प्रश्न पूछा गया है अल्फ़ाबेट सीरीज का और देखिए इसमें क्या किया है, जी है दोस्त यहाँ पर आई है, देखिए दोस्त यहाँ पर के है, सब में दो दो प्लस किया है तो यहाँ से स्पष्ट है कि के में दो प्लस करेंगे तो एम आ जाएगा। ओके, अब देखिए दोस्त यहाँ पर क्या किया है, देखिएगा इसमें जी का स्थान सात लिख दिया। अब देखिए अब देखिए दोस्त जी का अगला लेटर यहाँ पे एच लिखा है, ठीक है ना। उसी प्रकार से इस वाले में आई का स्थान नौ लिख दिया और आई का अगला लेटर दोस्त यहाँ पे जे लिखा है। उसी प्रकार से के का स्थान ग्यारह लिख दिया और के का अगला लेटर दोस्त यहाँ पे एल लिखा। तो बस भाई वही करना है। यहाँ पर देखिए एम का पहले यहाँ पे स्थान होगा तेरह हो गया और एम का अगला लेटर भाई क्या होगा, एन होगा। तो यहाँ से क्या हो गया, एम तेरह एन। यह ऑप्शन वन में नहीं है, टू में नहीं है, यह दिया गया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री में। दोस्त यहाँ से मैं इस सेट के सारे प्रश्न को डिस्कस कर लिया हूँ। आपको किसी भी प्रश्न में दिक्कत है, परेशानी है, किसी प्रश्न से आपका ज़िंदगी सुनसान हो गया होगा तो आप अपना डाउट हमसे पूछ सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, वंदे मातरम।